Hello friends, welcome back to my channel Swati Arya. आज इस वीडियो में Oreo biscuit cake की रेसिपी बताऊंगी। ये केक बहुत जल्दी बन जाता है और इसमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स लगे हैं और कितना यम्मी लग रहा है ये केक। तो देखते हैं इसे कैसे बनाया है। यहाँ पर मैंने 120 ग्राम के दो Oreo biscuit लिया हुआ है। ये मिल्क क्रीम वाले बिस्कुट हैं। अब एक मिक्सर जार में इसे डाल लेंगे और इसके हम दो टुकड़े कर लेंगे, जिससे अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। ऐसा करने से इसका अच्छा से एक पाउडर बन जाएगा बिस्कुट्स का। अब हम एक और पैकेट को निकाल लेंगे। ऐसे हम सारे बिस्कुट के टुकड़े कर लिए हैं। अब इसे हम ब्लेंड कर लेंगे और देखिए कितना अच्छा पाउडर तैयार हो गया है इसका। अब एक बाउल में इस पाउडर को निकाल लेंगे, बिस्कुट वाले पाउडर को। यहाँ पर मैंने एक कप रूम टेम्परेचर मिल्क लिया हुआ है। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे इसमें और मिक्स करेंगे। थोड़ा सा मिल्क और डाल रहे हैं और मिक्स करेंगे इसे, अच्छे से फेंटेंगे। अब जब तक फेंटना है इसे, जब तक ये स्मूथ बैटर ना बन जाए इसका। देखिए ऐसा बैटर चाहिए था हमें, रिबन जैसा ऐसा बन गया है इसका बैटर। देखिए ऐसा बैटर चाहिए था हमें, ऐसा बैटर तैयार हो गया है। अब मैंने यहाँ पर स्टील का बॉक्स लिया है, इस पर मैंने ऑयल डाला है, इसे हम ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद मैदा डालेंगे, इसे कवर कर लेंगे। अब हम कुकर को प्रीहीट करेंगे। यहाँ पर नमक डाला है, ये नमक मैं कई बार इस्तेमाल कर चुकी हूँ। ऐसे सब तरफ फैला लेंगे नमक को, एक लेवल में कर लेंगे और इसके ऊपर हम स्टैंड रख देंगे। आप ये ढक्कन यहाँ इसकी हम सीटी निकाल लेंगे और सात मिनट के लिए इसे हम कुकर को प्रीहीट करेंगे। ध्यान रखना है मीडियम फ्लेम पे आपको कुकर को प्रीहीट करना है। अब मैंने यहाँ पे इनो लिया हुआ एक चम्मच, इनो डालेंगे बैटर में। अब इसके ऊपर दूध डाल रही हूँ इसे एक्टिवेट करने के लिए। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
ध्यान रखना है आपको, पहले से आपको पॉट रेडी रखना है। इनो के बाद आपको एक ज़्यादा टाइम नहीं लगाना। और देखिए बिल्कुल कितनी अच्छी रिबन जैसा बन गया है ये बैटर। अब इसे हम टैप कर लेंगे ताकि इसमें सारे एयर बबल्स निकल जाएं। और कुकर में डाल देंगे, बिल्कुल धीरे से डालना है क्योंकि कुकर बहुत गर्म है। ऐसे रख देंगे और इसे हम 20 मिनट के लिए रखना है मीडियम फ्लेम पे। देखिए 20 मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं और कितना अच्छा बन गया है केक हमारा। और देखिए सेंट्रल से, साइड से, हर तरफ से ये टूथपिक क्लीन आ रही है। अब इसे हम निकाल लेंगे धीरे से क्योंकि कुकर बहुत गर्म है। इसे निकाल के ठंडा करेंगे। अब अब ये गर्म है, ठंडा करेंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो चाकू की हेल्प से इसके साइड साइड्स को ऐसे हटा लेंगे। अब इसे हम डीमोल्ड कर लेंगे और देखिए कितने अच्छे से डीमोल्ड हो गया है। और देखिए केक बिल्कुल रेडी और कितना स्पॉन्जी है। और मैं आपको हर तरफ दिखाती हूँ, केक हर तरफ से बिल्कुल एक जैसा पका हुआ है। देखिए सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी। अब यहाँ पर मैंने Oreo बिस्कुट की वाइट क्रीम, मिल्क क्रीम वाली बिस्किट्स को मैंने डेकोरेट कर रही हूँ। ऐसे फ्लावर बनाया है। एक बताती हूँ मैं आपको। बिस्किट लेना है, उसका ये मिल्क क्रीम वाला, इसे हम अलग कर लेंगे चाकू की हेल्प से और इसके हम दो टुकड़े करेंगे और इसे हम ऐसा डिज़ाइन डालेंगे फ्लावर जैसा, जिससे फ्लावर का शेप हो जाएगा, जिससे केक हमारा बहुत सुंदर लगेगा। आप अपने मन से कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं। और देखिए अच्छा लग रहा है ना फ्लावर ये क्रीम का। अब यहाँ पर मैं हर्शी सिरप डाल रही हूँ, चॉकलेट सिरप है ये। इससे केक का जो टेस्ट है वो डबल हो जाएगा। इसके ऊपर मैं ऐसे जिगजैग बना रही हूँ डिज़ाइन और ये इससे और भी यम्मी लगता है केक। ऐसे उधर से भी कर लेंगे हम।
और साइड साइड से भी लगा रही हूँ मैं ये, ताकि केक और भी सुंदर लगे। और बिल्कुल रेडी है केक। अगर आपको एक केक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। मैं आने वाली वीडियोस में और भी अच्छे अच्छे केक की रेसिपी शेयर करूँगी। और देखिए मैं इसे कट करके दिखाती हूँ केक को। बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी केक बन गया था ये। और देखिए मैं दिखाती हूँ आपको कितना स्पॉन्जी है। इसे प्लेट में सर्व कर लेंगे अब। और बिल्कुल रेडी है ये खाने के लिए। अगर आपको केक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिएगा।